हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? चलिए हम लोग बात करेंगे आज Grammar के बारे में और Grammar से आगे उसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं, है ना, इन सब के बारे में बात करेंगे हम लोग। इससे पहले के इंट्रोडक्शन सेशन में हमने बताया था Grammar का इंपॉर्टेंस क्या है, उसका यूज़ कहाँ-कहाँ होता है, और साथ ही साथ सिलेबस का थोड़ा हमने एनालिसिस किया था कि एग्जाम में किस तरह से सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आज से हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना विधिवत तरीके से, अ, Grammar, ठीक है। उसके बाद उसके बेसिक्स चीज़ों को समझते हैं। चलिए देखिए, सबसे पहली जो बात है यहाँ पे वो ये जान लेना है कि Grammar होता क्या है एक्चुअली। तो मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था कि Grammar जो है वो सेट ऑफ रूल्स है, है ना, जो कंपोज करता है क्या, किस किस चीज़ का, वर्ड्स का, सेंटेंस का, क्लाउज का, ठीक है, इन सारी चीज़ों को। लेकिन आज मेरियम वेबस्टर के आधार पे Grammar का डेफिनेशन हम लोग जानने की प्रयास करेंगे कि है क्या। देखिए, तो मेरियम वेबस्टर में, मेरियम वेबस्टर जानते हैं कि अच्छी डिक्शनरी है, है ना, और इंग्लिश के बारे में काफ़ी कुछ वो डिफाइन करते रहती है, उसके जो शब्द होते हैं उसका जो डेफिनेशन होता है वो बहुत अच्छा होता है। तो आज ये जो Grammar का डेफिनेशन मैं बता रहा हूँ आपको, ये मेरियम वेबस्टर के अकॉर्डिंग ही है, ठीक है, जो बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा भी है, ये जानना चाहिए। देखिए क्या लिखा है, it is the study of, it is the study of, आप लोग भी अपना किताब कॉपी निकाल के बैठ जाइए, ठीक है, क्योंकि पढ़ाई करने के लिए हमेशा केवल वीडियो देखना नहीं है, उसको नोट भी करते आना है, ये जरूरी है, ध्यान रखिएगा। क्या लिखा है भाई, it is the study of the classes of, the classes of, ठीक है, the classes of words, their inflections, inflections, अब इन्फ्लेक्शंस क्या होता है हम बात करेंगे अभी तुरंत, and their functions and relations in sentence, ठीक है, रिलेशन इन सेंटेंस। देखिए क्या लिखा है, it is the study of the classes of words, their inflections and, है ना, their functions and relations in क्या है, सेंटेंसेस, ठीक है, या सेंटेंस। आप थोड़ा समझिए इस बात को ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। Grammar जो है वो स्टडी करता है, स्टडी का मतलब वो हमें बताता है उसके बारे में, ठीक है। जहाँ पे हम लोग बात करेंगे अलग-अलग वर्ड्स का यूज कैसे करते हैं सेंटेंस में, उसके इन्फ्लेक्शंस, उनके फंक्शंस, ठीक है, और साथ ही साथ रिलेशंस इन सेंटेंस, मतलब उस सेंटेंस में उसका क्या उसके साथ संबंध है। अब ये जो इन्फ्लेक्शन शब्द आया है, थोड़ा सा हम जान लेते हैं इस इन्फ्लेक्शन के बारे में, ये इन्फ्लेक्शन एक्चुअली होता क्या है, है ना। ये इन्फ्लेक्शन जो शब्द हमने वहाँ लिखा है ये होता क्या है, थोड़ा जान लेते हैं उसके बारे में, ध्यान दीजिएगा। देखिए इन्फ्लेक्शन जो होता है ये क्या है, द चेंज, है ना, इन्फ्लेक्शन इज द, आप लिख सकते हैं डायरेक्ट ऐसी, inflection is the change of form that words that's word undergo to mark such distinctions, है ना, to mark such distinctions of, ठीक है, of those of case, gender, number, number, tense, person, mood और वॉइस। देखिए ये जो डेफिनेशन हो गया ये अपने आप में बहुत दमदार और बहुत ज़रूरी था ये चीज़ जानना, ठीक है। तो थोड़ा समझिए इस बात को, मैं कह रहा हूँ क्या। Grammar जो है वो क्या करता है भाई, तो वो स्टडी है, है ना। Grammar is the study of the classes of words, मतलब जो शब्द के अलग-अलग क्लास होंगे, उसके अलग-अलग जो टाइप्स होंगे, उसका हमें स्टडी करता है। दियर इन्फ्लेक्शंस, यानी उन शब्दों के ही इन्फ्लेक्शंस के बारे में बताता है। ये इन्फ्लेक्शन होता क्या है, तो inflection is the change of form, मतलब इन्फ्लेक्शन जो है क्या है, वो चेंज ऑफ फॉर्म है, ठीक है। That words, उसी शब्दों का undergo to mark such distinctions, जो अलग-अलग तरह के हमें, अ, भेद उसका स्पष्ट करता है, किस रूप में, उसके केस के फॉर्म में, जेंडर के फॉर्म में, नंबर के फॉर्म में, टेंस के फॉर्म में, पर्सन, मूड और वॉइस। थोड़ा समझिए, यहाँ पे दो चार चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे मान लिया जाए कि किसी भी शब्द में हम लिखते हैं, अब हम बोलते हैं कि वह बाजार जाता है, ही गोज टू मार्केट। अब यहाँ ही क्या हो गया, ही जो है वो, अब ये अभी जेंडर की बात छोड़ दीजिए कि वो मेल है या फीमेल है। अगर हम लोग पर्सन के बारे में बात करते हैं, यानी उसके सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं, तो वहाँ क्या होता है, सिंगुलर होता है। तो फिर आगे जो वर्ब आप कर रहे हैं गोज, वो सिंगुलर कर रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हर सेंटेंस में वो बहुत कुछ डिपेंड करता है, विशेषकर ये केस जेंडर तो बात यहाँ पे स्पष्ट है ना, लेकिन यहाँ साथ ही साथ जो नंबर है, ये नंबर, टेंस और उसका जो वर्ब का फॉर्म है, मूड है, ये सब काफ़ी कुछ डिपेंड करता है। तो इन सब चीज़ों का ही जो है करेक्शन रूप हम पढ़ पा रहे हैं, नहीं पढ़ पा रहे हैं, बोल पा रहे हैं, नहीं बोल पा रहे हैं, ठीक है, इसलिए जानना ज़रूरी है। तो ये काफ़ी हाई लेवल का डेफिनेशन हो गया जो जानना ज़रूरी था, ठीक है। तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ ये चीज़ कि grammar is the study of the classes of their words, ठीक है, दियर इन्फ्लेक्शंस, उसी वर्ड्स का इन्फ्लेक्शंस। अब ये इन्फ्लेक्शंस के अंतर्गत क्या करते हैं, तो मोटा मोटी समझिए, इन्फ्लेक्शन का मतलब होता है जो उस वर्ड के case, gender, mood, voice, tense को स्पष्ट करता है, वही उसका इन्फ्लेक्शन होता है, ठीक है। दियर फंक्शंस, इस वर्ड का क्या-क्या फंक्शन है, एंड रिलेशंस इन सेंटेंस, उस सेंटेंस में उन शब्दों का संबंध क्या है जो बताता है, वही Grammar है, ठीक है।
यानी मोटा मोटी इसको ये कह सकते हैं आप लोग कि Grammar हर वो चीज़ों का, ठीक है, एक क्या है, रूल्स है या सेट ऑफ रूल्स है जो हमें सही सही पढ़ने के लिए, सही सही बोलने और लिखने के लिए बताता है, ठीक है। इन सब का मतलब ही वही हुआ, क्योंकि अगर आप यहाँ बात कर रहे हैं मूड की बात कर रहे हैं, आप बात कर रहे हैं टेंस की बात कर रहे हैं, अब बताइए अगर किसी सेंटेंस में हमने सब्जेक्ट जो यूज़ किया है वो सब्जेक्ट प्लूरल है और वर्ब हम कर दें सिंगुलर, तो क्या ये कहीं ना कहीं सही होगा? क्या नहीं होगा। आप बोलेंगे सर ऐसा करना गलत हो जाएगा, यानी ये एरर हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे इन्फ्लेक्शन शब्द का यूज़ किया गया है। इन्फ्लेक्शन का मतलब ये सारे टर्म को वो डिफाइन करता है, राइट। चलिए अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो बात किया जाए तो मैंने बताया था आपको कि Grammar के जो टाइप्स होते हैं ये पांच टाइप्स होते हैं, जिसके अंतर्गत आपने पढ़ा था Orthography, एटिमोलॉजी, सिंटेक्स, पंक्चुएशन और प्रोसोडी, ठीक है। तो आइए हम लोग थोड़ा उसके बारे में आगे बात करते हैं। देखिए आ, सबसे जो फर्स्ट टाइप है Grammar का वो क्या है भाई, वो है आपका Orthography, ठीक है। वो क्या है, Orthography. Orthography का मतलब क्या होता है आप जानते होंगे, उसका हिंदी होता है वर्ण विचार, है ना। वर्ण का मतलब letter, यानी कहीं ना कहीं ये जो Orthography शब्द है इसमें क्या करते हैं हम लोग, letter के बारे में बात करते हैं, ठीक है। उस letter के बारे में तो Grammar में अगर टोटल नंबर ऑफ लेटर्स की बात किया जाए किसी भी अल्फ़ाबेट में, Grammar में जो अल्फ़ाबेट होता है, ठीक है, जिसको हम लोग ए से जेड तक डिनोट करते हैं, तो उसमें अगर letter की बात के बारे में बात किया जाए तो वो letter क्या होता है, तो आप तुरंत बोलिएगा सर वो जो letter है, है ना, ए से लेकर के कहाँ तक, जेड तक, ए से जेड तक। तो ए से जेड तक में जो टर्म दिया हुआ है उसमें कैपिटल letter भी होता है और क्या होता है, स्मॉल letter भी होता है, ठीक है। तो आइए हम लोग बात करते हैं थोड़ा उसको। चलिए, तो सबसे जो पहला टाइप है वो क्या है आपका, Orthography है, ठीक है। दिख रहा है ना आप लोग हर चीज़? चलिए, वॉइस भी क्लियर ही होगा, कहीं कोई दिक्कत अगर है तो आप लोग बताते जाइएगा। Orthography Grammar के फर्स्ट टाइप का जो नाम है वो क्या है भाई, Orthography, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं वर्ण विचार। देखिए बेसिक चीज़ पढ़ाना थोड़ा सा मुश्किल होता है और ये चीज़ अगर जान लेने के बाद फिर कभी कहीं दिक्कत नहीं रहेगा, ठीक है, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा इसको। ये है क्या, तो आप इसको कह सकते हैं इसका डेफिनेशन में, it is part of language, language है ना, language, it is part of language study, मतलब भाषा के अध्ययन में एक ऐसा भाग होता है जो क्या करता है भाई, that deals with, देखिए डील्स विथ का मतलब होता है उसको जो दर्शाता है, है ना, डील्स विथ क्या, लेटर्स, अभी हम बात कर रहे थे लेटर्स की बात, और क्या करता है, उसके स्पेलिंग के बारे में भी बात करता है ये, यानी जो letter हम लिख रहे हैं वो सही है या गलत है, ठीक है, ये सब उसके बारे में बात करता है। तो यही होता है Orthography। मतलब क्या कह सकते हैं आप लोग, तो Orthography जो है it is part of language study that deals with letters and spellings, ठीक है। तो ये जो लेटर्स की अगर हम बात करें इसके अंतर्गत, आइए थोड़ा इसको और देख लेते हैं। तो इस Orthography में हम, अगर हम लोग letter के बारे में बात करें तो टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितने होते हैं, 26 होते हैं। और इस छब्बीसों letter के संग्रह को हम क्या बोलते हैं भाई, अल्फ़ाबेट बोलते हैं। यही तो बोलते हैं अल्फ़ाबेट, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं वर्णमाला, ठीक है। इस अल्फ़ाबेट को क्या बोलते हैं, वर्णमाला, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पे और गौर, गौर करिएगा, कई बार लोग यहाँ कह, कह देते हैं अल्फ़ाबेट्स कह देते हैं, क्या कहते हैं, अल्फ़ाबेट्स। तो ऐसी गलती नहीं करना है आपको। अल्फ़ाबेट्स जो होता है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है भाषा, ठीक है। अल्फ़ाबेट्स का मतलब क्या होता है, ये भाषा होता है जो गलत है, तो हमें क्या बोलना है, अल्फ़ाबेट बोलना है। एस लगा देने के बाद उसका मीनिंग चेंज होता है, ठीक है। तो Orthography में हमें पढ़ते हैं letter के बारे में। letter के बारे में अगर बात किया जाए तो इस letter के अंदर क्या क्या होता है भाई, तो एक होता है आपका कैपिटल letter, है ना, कैपिटल letter जिसको हम कैपिटलाइजेशन में बोलते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये जानने की जरूरत है कि कैपिटल letter का यूज़ कहाँ करते हैं, है ना। दूसरा होता है स्मॉल letter. ये कैपिटल letter और स्मॉल letter की बात है तो ये आप फॉन्ट जानते होंगे। स्मॉल letter का मतलब जैसे ए बी सी डी, ये सब जो फॉन्ट है उसका ये स्मॉल letter हो गया। कैपिटल letter का मतलब ए बी सी, ये उसका फॉर्म फॉन्ट है, है ना, कैपिटल letter का। तो ये सब फॉन्ट जानते होंगे आप लोग। चलिए अब टोटल जो इसका कलेक्शन है 26 letter का, उसको हम अल्फ़ाबेट बोलते हैं, ठीक है, ए से लेकर जेड तक को। अब इस अल्फ़ाबेट यानी 26 में से जो नाम होता है क्या क्या होता है भाई, वॉवेल होता है, और क्या होता है, सेमी वॉवेल होता है, और क्या होता है इसमें कॉन्सोनेंट होता है, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ वॉवेल जो है वो कितना है, ये है 5। वो कौन कौन, क्या क्या नाम है उसका, ए ई आई ओ और you. Semi vowel की संख्या कितनी है, 2 है। कौन कौन ये है, डब्लू और वाई, राइट, डब्लू और वाई। बाकी जो रेस्ट बच गया, कितना बच गया रेस्ट, तो 5 और 2 है ना, 5 और 2 कितना हो गया, 7 और 19, 19, ये हो गया 26 टोटल। अब इसमें जो बच जाएगा rest B C D dot dot dot, ठीक है। देखिए ध्यान दीजिए थोड़ा सा फिर से, Orthography it is part of language study that deals with letters spelling, ठीक है। मतलब ये भी लैंग्वेज स्टडी है जो लेटर्स और स्पेलिंग के बारे में डील करता है, यानी इसके अंतर्गत हम लोग letter के बारे में बात करते हैं। letter की संख्या इंग्लिश में टोटल कितना है, 26 है। उसके अंतर्गत हम लोग कैपिटल letter और स्मॉल letter के बारे में बात करेंगे। आगे हम लोग पढ़ेंगे कैपिटल letter का यूज़ कहाँ कहाँ होता है, इसके बाद थोड़ा सा बता देंगे आपको, है ना, क्योंकि आप जब तक इसका यूज़ नहीं जानिएगा तो जो आप डिस्क्रिप्टिव की बात करते हैं, जहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्मल, है ना, फॉर्मल जो हम लोग बात करते हैं, ठीक है, letter राइटिंग की बात करते हैं, तो वहाँ पे आप एक गलती करते हैं, कहीं भी आप सेंटेंस में छोटा बड़ा आप फॉन्ट यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, तो ऐसी गलती नहीं करना है। कैपिटल letter का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं ये भी एक Grammar के रूल के तहत जानना जरूरी है हमें। जैसे आप जानते होंगे कि सर किसी भी हम लोग नाम को लिखते हैं तो वहाँ उसका फर्स्ट letter क्या होता है, कैपिटल होता है। जैसे इम्पिटस हमारे कोचिंग का नाम है, तो वहाँ पे आई छोटा नहीं रहेगा बल्कि क्या रहेगा, बड़ा रहेगा आई। इंडिया का आई क्या रहेगा, बड़ा रहेगा, ठीक है। तो ये सब छोटी मोटी चीज़ों को जानते हैं हम लोग, लेकिन और भी इसके डिटेल्स कुछ, अ, रूल्स हैं, हम लोग उसके बारे में बात करेंगे आगे, ठीक है। चलिए उसके बाद स्मॉल letter है, A B C D font ऐसा। अल्फ़ाबेट के अंतर्गत टोटल इस ढंग से होता है उसका। वॉवेल पाँच होता है, ये सब नाम याद रखिएगा, बहुत बेसिक बेसिक बातें हैं। A E I O U, semi vowel दो है, डब्ल्यू वाई, और कॉन्सोनेंट बाकी रेस्ट बच जाएगा, ठीक है, वो कॉन्सोनेंट हो गया इसका, ठीक है। चलिए अब देखिए थोड़ा सा फिलहाल अभी जान लीजिए आप लोग, बाद में पढ़िएगा इसको। वॉवेल साउंड से जो शब्द होते हैं, ठीक है, हम ये नहीं कह रहे हैं वॉवेल से जो बन रहे हैं, वैसे शब्द जिसका साउंड वॉवेल जैसा होता है, यानी वॉवेल साउंड का होता है, उसके पहले आर्टिकल एन का यूज़ करते हैं और कॉन्सोनेंट साउंड के पहले हम लोग आर्टिकल ए का यूज़ करते हैं। ये बात थोड़ा ध्यान समझिए आप क्या कह रहा हूँ मैं। वॉवेल से बनने वाले शब्द के साउंड वॉवेल होंगे ये कोई ज़रूरी नहीं है, हो सकता है उससे कॉन्सोनेंट भी हो जाए। जैसे हम लोग बोलते हैं यूरोपियन, ई से बनता है ना, और फिर यूनिवर्सिटी you से बना है, तो यहाँ पे ये नहीं कहना है कि वॉवेल से ही बनने के पहले एन आएगा, ठीक है, और कॉन्सोनेंट से बनने वाले के पहले ए आएगा, नहीं। वॉवेल से बना हो या ना बना हो वो बात की बात है, ठीक है। अगर वो कॉन्सोनेंट से बना है, जैसे honest, H O N E S T, R H O U R बोलते हैं ना, तो यहाँ पे हमारी बात ध्यान से समझिएगा कि जब हम लोग वॉवेल साउंड की बात करते हैं तो उस वॉवेल साउंड के पहले आर्टिकल एन होता है और कॉन्सोनेंट साउंड के पहले आर्टिकल ए होता है। फिलहाल इतना बात अभी जान लीजिए, बाद में हम लोग इसको डिटेल्स में पढ़ेंगे कैसे कैसे क्या बनता है, राइट। चलिए अब देखिए, अब जहाँ जैसे ही ये letter के बारे में बात हो गया तो आपकी तुरंत आपके दिमाग में एक बात आएगा कि सर इस letter के समूह को ही तो हम वर्ड बोलते हैं ना, है ना, मतलब यहाँ से हम लोग फिर आगे क्या पढ़ते हैं इसके बारे में, वर्ड पढ़ते हैं। तो ये तो बेसिक बात था, ठीक है। आइए थोड़ा इसको आगे हम बढ़ाते हैं, चलिए नोट कर लीजिए इसको। देखिए अब letter के, है ना, आप पढ़े हैं कि ग्रुप ऑफ लेटर्स ही क्या होता है, वर्ड होता है, ठीक है। अल्फ़ाबेट अलग हो गया, अल्फ़ाबेट का मतलब ए से लेकर जेड तक के कलेक्शन को बोलते हैं, जबकि जहाँ तक हम लोग वर्ड्स के बारे में बात करेंगे तो वो क्या होता है, वो यस बिल्कुल। देखिए अब आगे इसके हम लोग थोड़ा बढ़ते हैं तो ये क्या है, वर्ड। अब इसका अगर डेफिनेशन के बारे में बात किया जाए तो क्या बोलेंगे आप लोग, आप लोग तुरंत बोलिएगा कि सर ये क्या है, group of, group of letters, right, group of letters. अब देखिए क्या केवल हम लोग लेटर्स के ग्रुप को हम वर्ड कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं ऐसा? देखिए तो a group of letters, which give some a specific meaning, a specific meaning. क्या इसका मतलब हुआ भाई? ध्यान समझिए थोड़ा सा इस बात को। अ ग्रुप ऑफ लेटर्स, है ना, क्या लिखा है, which give some specific meaning, मतलब शब्दों का वैसा समूह जो क्या करता है, कोई स्पेसिफिक अर्थ देता है, स्पेसिफिक मीनिंग देता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, वर्ड बोलते हैं। अगर यहाँ पे हम कैसे भी letter मिला दें, जैसे मान लिया जाए हम जी एच डी एफ ऐसा कुछ कर दें, तो क्या ये शब्द है क्या? आप बोलिएगा बिल्कुल नहीं सर, यहाँ पे भी तो एक से अधिक letter है, फिर भी शब्द बना क्या? नहीं बना। लेकिन फिर हम बोलते हैं एफ ए टी फैट, तो बोलेंगे यस सर शब्द है कुछ, ठीक है। जैसे हम और बोलते हैं T F D G H, क्या कोई शब्द है क्या? नहीं। लेकिन फिर हम बोलते हैं टी ई एन टेन, ठीक है, ऐसा कुछ बोलते हैं, या कुछ और भी शब्द हम बनाते हैं T E N T H, ऐसा कुछ करते हैं। मतलब क्या हुआ? तो group of words, group of letters जो है वो होने तो चाहिए, लेकिन कंडीशन क्या है कि उसका कोई स्पेसिफिक मीनिंग होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आप लोग ये बात। इसलिए हमने वहाँ लिखा है कि ग्रुप ऑफ लेटर्स विच, है ना, सॉरी यहाँ स्पेलिंग थोड़ा देख लीजिए, W H I C H, which give some specific meaning, right. अब देखिए इस वर्ड से जो है, इस वर्ड के अंतर्गत क्या क्या पढ़ते हैं हम लोग भाई, तो यहाँ पे दो चीजें पढ़ते हैं इसके अंतर्गत। एक पढ़ते हैं Syllable और दूसरा पढ़ते हैं हम लोग Morpheme, right. Syllable Morpheme, Syllable का मतलब होता है शब्द खंड होता है, शब्द खंड, जहाँ से हम सीखते हैं प्रोनाउंसिएशन करने के लिए, उच्चारण करने के लिए, ठीक है। जबकि जो Morpheme की बात है तो इस Morpheme के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं भाई, इसका मतलब होता है हिंदी में शब्दांश, शब्दांश, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा समझ लेते हैं इसको हम लोग, क्या होता है Syllable। तो Syllable का अगर डेफिनेशन दिया जाए तो क्या हो जाएगा, it is the part of a word, it is the part of a word contains either a vowel or a vowel sound. क्या मतलब हुआ इसका कि शब्द का वैसा भाग है ये, क्योंकि शब्द खंड नाम ही दिया गया है, है ना, तो शब्द का वैसा भाग है जो क्या करता है, कंटेन्स आइदर अ वॉवेल और अ वॉवेल साउंड, जिसके अंतर्गत या तो कोई वॉवेल होता है या वॉवेल साउंड होता है, राइट। चलिए तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग। तो वॉवेल साउंड बताया था मैंने अभी, और वॉवेल तो आप जानते ही हैं। या दूसरा इसका जो डेफिनेशन होता है वो क्या होता है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। It is the Part of a word, it is the part of a word pronounced at a time. मतलब किसी शब्द का वैसा भाग जिसका उच्चारण कितनी बार में होता है, एक बार में। प्रोनाउंस्ड एट अ टाइम का मतलब होता है जिसका उच्चारण कितनी बार में हो, एक बार में हो, उसको भी हम क्या बोलेंगे, Syllable बोलेंगे। तो दो डेफिनेशन इसका हो गया, ध्यान दीजिएगा कि part of a word contains either a vowel और a vowel sound. Vowel sound क्या होता है बताएं अभी आपको। It is the part of a word pronounced at a time. किसी शब्द का उच्चारण जब जितनी बार में करते हैं तो एक बार में करते हैं, वही उसका क्या होता है, Syllable होता है। जैसे पेन का उच्चारण हम देखें तो पेन का उच्चारण कितनी बार कर रहे हैं भाई, तो एक बार में कर रहे हैं, और पेन में क्या है, एक वॉवेल भी है, मतलब इसमें Syllable कितना होगा, एक होगा। लेकिन अगर हम लोग पेंसिल के बारे में बात करें, इस पेंसिल के बारे में बात करें तो इस पेंसिल में कितना है, एक वॉवेल है और इधर एक वॉवेल है, दो वॉवेल है, है ना। और इसको अगर हम तोड़ के बात करें तो क्या पढ़ेंगे, पेन और सिल पढ़ेंगे, राइट, पेन और सिल पढ़ेंगे। उसी ढंग से देखिए ब्यूटीफुल के बारे में अगर बात करें हम ब्यूटीफुल के बारे में, तो यहाँ क्या होगा, यहाँ नंबर ऑफ वॉवेल तो पाँच हो जाएगा, लेकिन Syllable इसमें कितना होगा, तीन होगा। तो अब यहाँ ये कैसे हो गया सर कि सर वॉवेल यहाँ पे पाँच हो गया लेकिन Syllable यहाँ पे तीन ही कैसे हो गया? तो उसके पीछे कारण है, जिस कारण को मैं बोल देता हूँ, नोट कर लीजिएगा आप लोग। कारण ये है कि जब किसी शब्द में, किसी भी शब्द में एक से अधिक Syllable जब एक साथ आ जाते हैं, ध्यान सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ, कि जब किसी शब्द में एक से अधिक Syllable, ठीक है, जैसे यहाँ पे अभी बोल रहे हैं ना कि यहाँ पे क्या है, एक से अधिक वॉवेल है, ठीक है, एक साथ है B E A U, B E A U, ठीक है, तो यहाँ ई ए यू तीन वॉवेल है एक साथ। तो क्या हो गया यहाँ पे कंडीशन कि जब किसी शब्द में एक से अधिक वॉवेल एक साथ रहेगा, ठीक है, एक से अधिक वॉवेल एक साथ रहेगा, तो हम क्या कहेंगे वहाँ पे, यस, उन सभी एक साथ में आने वाले वॉवेल्स को हम लोग एक ही मान लेते हैं, और इस कारण से वहाँ पे क्या होता है, Syllable हमारा उसका एक ही हो जाता है। तो ई ए यू को एक मान लिए तो यहाँ पे एक Syllable हो गया, और टी आई एक दूसरा है और एफ यू एल तीसरा है, तो ब्यू टी और फुल इस ढंग से इसका हो जाएगा, राइट। चलिए ध्यान रखिएगा इसको। तो यहाँ पे नोट क्या करना है आपको कि जब किसी शब्द में एक से अधिक वॉवेल एक साथ आएगा तो उसे हम एक ही Syllable का मानेंगे, ये बात आप नोट कर लीजिएगा। एग्जाम्पल आपका ब्यूटीफुल है। Morpheme क्या होता है भाई, तो Morpheme होता है it is the part of a word, ये भी वही बात है, it is the part of a word, ठीक है, having, having a meaningful unit, having a meaningful unit. देखिए दोनों में अंतर थोड़ा समझिए इस बात को। यहाँ कह रहा था कि part of a word contains either a vowel और ए वॉवेल साउंड, यहाँ कह रहा था कि part of a word having a meaningful unit, शब्द का वैसा भाग जो क्या करता है, एक मीनिंगफुल यूनिट देता है। मीनिंगफुल यूनिट का मतलब कोई ना कोई सार्थक, है ना, मीनिंगफुल का मतलब क्या होता है, कोई सार्थक इकाई देता है जिसका कोई अर्थ होना चाहिए। मीनिंगफुल का मतलब यही हुआ, ठीक है। इसके अंतर्गत जो हम लोग पढ़ते हैं Morpheme के अंतर्गत।